फाइनली इंडियन यूजर्स के लिए MIUI 14 का अपडेट आना शुरू हो चुका है और ये पहला डिवाइस हमारा बनता है Xiaomi का 12 Pro, जिससे 14.0.1 का पहला अपडेट देखने को मिला, वो भी इंडिया में। और ये भाई आना शुरू हुआ है पोको के X5 Pro के लॉन्च के बाद, यानी भाई इंडियन यूजर्स के लिए शुरुआत हो चुकी है MIUI 14 की, क्योंकि इससे पहले ग्लोबल और बाकी अदर कंट्री में अपडेट जा चुके हैं MIUI 14 का, बस डिले हो रहा था हमारे इंडिया में, जो कि X5 Pro के लॉन्च के साथ इसे भी लॉन्च कर दिया गया है। और हमारा X5 Pro के अंदर MIUI 14 के साथ प्रोवाइड किया गया और ये पहला डिवाइस होता है OTA update receive करने वाला, जो कि हमारा Xiaomi 12 Pro है। और इसमें क्या कुछ आपको देखने को मिलता है इस अपडेट के बाद वो मैं आपको बताऊंगा और आपको ये आइडिया लग जाएगा कि जब बाकी अदर डिवाइसेज में आएगा तो किस तरीके से ये चीज़ें देखने को मिलती है। और अगर आपके पास Xiaomi 12 Pro India का डिवाइस है तो ये अपडेट अभी आपको देखने को नहीं मिला होगा, क्योंकि अभी टेस्टिंग में चल रहा है, जो कि पायलट टेस्ट हम ज्वाइन करते हैं ना तो अपडेट मिलता है उसके अंदर है। तो जल्दी ये विद इन वीक या विद इन टू डेज के अंदर ये पब्लिक रूप से सभी को मिल जाएगा। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर वॉच करेगा और मैं इससे रिलेटेड आपको सारी जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अच्छा लगता है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब। यहाँ पे मैं पहले ही एक चीज़ कंफर्म कर दूं कि मेरे पास Xiaomi 12 Pro नहीं है। मैंने ये जो दिखा रहा हूँ आपको ना, ये स्क्रीनशॉट है जो कि अपने दोस्त से मांगा है जिसके पास ये डिवाइस है, उसने ये अपडेट कर लिया है। उसके बाद मैंने उसे पूरे फीचर्स का है भाई एज ए स्क्रीनशॉट के रूप में मांगा है, ताकि आपके साथ शेयर कर सकूँ और बता सकूँ कि इस अपडेट में आपको क्या कुछ देखने को मिलेगा जब आपके फ़ोन के अंदर है जो आ सके। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पे देखो मोनेट का फीचर्स, जो कि आपको यहाँ पे परमिशन देने के टाइम हल्का सा कलर इफेक्ट देखने को मिलेगा, जैसे आपके फ़ोन का है जो वॉलपेपर होगा सेम उसी तरीके से। और ये इफेक्ट आपको MIUI 13 में भी देखने को मिलता था जब से एंड्रॉयड 12 आया था, बट इस बार android 13 आने की वजह से सस्ते नशे वाला मोनेट इंजन का फीचर्स ऐड किया गया है, जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिलता है होम सेटिंग यानी लॉन्चर के सेटिंग के अंदर आइकन के अंदर, जहां पे आपको बैकग्राउंड कलर के नाम से ये ऑप्शन देखने को मिलते हैं। और ये जो कलर है ना ये बाय डिफॉल्ट रहते हैं, ये वॉलपेपर के हिसाब से चेंज नहीं होते। यानी आपको यहाँ पे जो भी कलर पिक करना है उससे रिलेटेड कुछ गूगल के एप्लीकेशन के आइकन चेंज होंगे और उसी के हिसाब से आप बाकी अदर एप्लीकेशन के आइकन लगाओ और वॉलपेपर लगाओ, तब आपको मोनेट जैसा फील आएगा। लेकिन एक्चुअली में ये मोनेट इफेक्ट नहीं है। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे लाइव दिखाता हूँ अपने इस फोन के अंदर, जिसके अंदर मैंने ये चीज़ है जो कर रखी है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे इसके सेटिंग पे जाता हूँ, उसके बाद यहाँ पे भाई जाता हूँ होम स्क्रीन पे और उसके बाद यहाँ पे आइकन पे, तो आप देखो यहाँ पे ये फीचर्स देखने को मिलता है। और अगर मैं इसे ग्रीन पे सेट करता हूँ तो यहाँ पे कुछ गूगल का एप्लीकेशन ही भाई ग्रीन के हिसाब से होते हैं। तो बाकी अदर को भी ग्रीन लगाओ, वॉलपेपर को भी ग्रीन लगाओ, तो आपको एक मोनेट जैसा हल्का फुल्का फील आएगा। इसलिए मैं कहता हूँ कि सस्ते नशे वाला फीचर्स है जो कि दिया जा रहा है miui 14 में एज अ मोनेट के रूप में। उसके बाद आपको नेक्स्ट चेंज देखने को मिलेगा वो रिसेंट टैब के अंदर। जैसे आप रिसेंट पे जाओगे तो आपको यहाँ पे total RAM plus free RAM plus आपका जो एक्स्ट्रा रैम जो मेमोरी एक्सटेंशन मिला है वो आपको देखने को मिलेगा, जो कि आपको ये पहले देखने को नहीं मिलता था। तो miui 14 के बाद भी ये फीचर्स आपका अनलॉक हो जाएगा। साथ ही साथ आपका ये जो फ्लोटिंग विंडो के रूप में शो होगा होम स्क्रीन का लॉन्चर, जो कि पहले आपको पूरा एज टू एज देखने को मिलता था, लेकिन सिर्फ ये एक नया लुक आया है। लेकिन जो हमें विजर सपोर्ट मिलना था, जो कि अभी तक ग्लोबल और इंडियन यूजर्स को नहीं मिला, वो अभी भी स्टिल हमें मिसिंग देखने को मिलता है। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो ओल्ड लुक अभी तक है, यानी यहाँ पे विजेट्स का जो प्रीव्यू आना चाहिए वो अभी तक आया नहीं है और पता नहीं है कब तक देंगे या नहीं देंगे, क्योंकि miui 14 में तो आना चाहिए था यार, 13 से हम वेट कर रहे हैं, बट अभी तक ऐड नहीं हुआ। साथ ही साथ आप अपने गूगल के सिक्योरिटी ऐप को अपडेट को चेक कर लेना, क्योंकि यहाँ पे अपडेट होने के बाद ये वन चैन पे जाएगा। उसके लिए बस सिंपली आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन के ऊपर आना है, सेटिंग पे जाना है और यहाँ पे सिक्योरिटी स्टेटस को चेक करना है, जहाँ पे आपको कुछ स्मॉल साइज में अपडेट नजर आएगा, उसे अपडेट करके रिबूट कर लेना। उसके बाद आपका जो है अपडेट होकर चला जाएगा वन जनवरी के ऊपर, जो कि इस अपडेट के साथ आपको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आप जैसे अपने फ़ोन के सेटिंग के अंदर आओगे तो आप नोटिस करोगे कि यहाँ पे जो सेटिंग के आइकन है ना, ये थोड़े बड़े हो चुके हैं और कलरफुल हो चुके हैं, जो कि पहले आपको नॉर्मल सा देखने को मिलता था। तो यहाँ पे बस आइकन कलरफुल किया गया, लेकिन जो पूरा का पूरा यूजर इंटरफेस है ना, इसका लुक पूरा का पूरा पहले जैसा ही देखने को मिलता है, जिसमें कोई चेंज नहीं है। बस ऐसा लगता है कि कोई एक थीम आपने अप्लाई कर लिया जिसकी वजह से आइकन यहाँ पे चेंज हो गया है, लेकिन हाँ ये देखने में थोड़ा अच्छा लगता है। इसके साथ ही साथ आप देखोगे कि यहाँ पे आपको Xiaomi अकाउंट देखने को मिल रहा है, जो कि अपडेट से पहले यानी miui 13 के ऊपर ये आपको मी अकाउंट के नाम से देखने को मिलता था, तो इसका भी नाम यहाँ पे थोड़ा सा चेंज हो गया है। और साथ साथ एक चीज़ और आप यहाँ पे नोटिस करोगे कि डिजिटल वेलबींग के पास आपको एक स्पेशल फीचर्स का ऑप्शन देखने को मिलता था, जो कि फोल्डर के रूप में था, जिसे अब एडिशनल के सेटिंग के अंदर मूव कर दिया गया है। जो कि आप यहाँ पे देखोगे एडिशनल सेटिंग में इन करने के बाद आपको एक्सेसिबिलिटी के नीचे देखने को मिलता है स्पेशल फीचर्स का टैग, जहाँ पे फ्लोटिंग विंडो, मेमोरी एक्सटेंशन और सेकंड स्पेस देखने को मिलता है। तो ये पहले बाहर था, अब अंदर आ चुका है और फ्लोटिंग विंडो के अंदर ही आपको देखने को मिलता है साइड बार और मेमोरी एक्सटेंशन, जो कि अप टू आप फाइव जी तक एक्सपेंड कर सकते हो। जैसे कि आप देखो फ्लोटिंग विंडो के अंदर आपको साइड बार देखने को मिल रहा है। उसके बाद यहाँ पे मेमोरी एक्सटेंशन में आपको टू जी बी, थ्री जी और फाइव जी तक यहाँ पे अपडेट करने का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, जो कि पहले नहीं था बट अब ये आ चुका है, जो कि काफी अच्छी बात है। वहीं पे आप साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे जाओगे और नीचे को स्लाइड करोगे तो आप देखोगे कि यहाँ पे जो डू नॉट डिस्टर्ब के बहुत सारे सेटिंग आपको देखने को मिलते थे, इसे भी अब फोल्डर के अंदर मूव कर दिया गया है। यानी इस पे जैसे क्लिक करोगे आपको सारे डू नॉट डिस्टर्ब के सेटिंग देखने को मिलेंगे। तो ये भी एक छोटा सा चेंज है, कोई बिग चेंज नहीं है, बस इधर का उधर है जो अरेंज किया गया है, इससे ज़्यादा कुछ चेंज नहीं दिखाई देता, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। डू नॉट डिस्टर्ब के अंदर आपको do not disturb, when locked, notify और यहाँ पे रिपीट कॉल वगैरह और यहाँ पे शेड्यूल वगैरह, तो ये चीज़ आपको दिखाई देती है डू नॉट डिस्टर्ब से रिलेटेड, जो कि बाहर से अंदर इन हो चुका है। इसके बाद आपका जो गैलरी है मी गैलरी, जिसमें आपको पहले मी क्लाउड सर्विस देखने को मिलता था, उसे हटा के अब गूगल फोटो का ये ऐड कर दिया गया है, जो कि नॉर्मली miui 13 के यूजर्स को भी ये फीचर्स मिल चुका है, जो कि miui 14 में भी आपको देखने को मिलेगा। तो जो पहले से आपका क्लाउड सर्विस था वो हट के यहाँ पे गूगल फोटो का स्टोरेज सर्विस ऐड हो जाएगा। साथ ही साथ आपका जो सिक्योरिटी ऐप है ये 7.4 पे स्विच कर जाएगा miui 14 के बाद, जो कि पहले से आपको 7.2 और 7.1 देखने को मिलता था। इसके अलावा कोई भी चेंज नहीं हुआ है हमारे सिक्योरिटी ऐप के लुक एंड बिहेव के अंदर। साथ ही साथ आप यहाँ पे देखोगे कि फोल्डर का फीचर्स यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, जबकि आइकन का सुपर आइकन आपको देखने को नहीं मिलता। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे करके दिखाता हूँ, कोई भी miui 14 अपडेट करने के बाद आप आइकन के ऊपर टैप करोगे तो आपको यहाँ पे सुपर आइकन का कोई भी फीचर्स देखने को नहीं मिलता। लेकिन जो फोल्डर आप क्रिएट करोगे ना, वहाँ पे कुछ इस तरीके से अरेंज करने का आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि ये बेनिफिट ले पाओगे। तो पता नहीं सुपर आइकन कब तक हमें देखने को मिलेगा miui 14 में, बट अभी तक ऐसा कोई भी फीचर्स ऐड नहीं हुआ सिवाय एक फोल्डर का, जो कि भाई कुछ खास मुझे नया चेंज देखने को नहीं मिल रहा है। साथ ही साथ अगर आप अपने थीम स्टोर पे जाते हो, वॉलपेपर सेशन पे जाते हो, तो वहाँ पे कुछ आपको miui 14 के नए वॉलपेपर देखने को मिल जाएंगे, जो कि सभी फ़ोन को सिमिलर वॉलपेपर देखने को मिल रहा है। तो आप चाहो तो इनका यूज करो या अलग से जो मर्जी है वो वॉलपेपर आप डाल सकते हो। और यहाँ पे miui 14 के साथ एक ऐप को भी काफ़ी ज़्यादा प्रमोट किया जा रहा है, जो कि हमारा गेम सेंटर है, जो कि पहले कुछ यूजर्स को मिला था लेकिन उसे हम अनइंस्टॉल कर पा रहे थे, बट miui 14 के बाद ये बाय डिफॉल्ट आपका प्री इंस्टॉल हो जाएगा, जिसे आप चाह के भी डिसेबल या अनइंस्टॉल नहीं कर सकते। तो एक ब्लोटवेयर फ्री में आपको मिलने वाला है miui 14 के अपडेट के साथ। साथ ही साथ यहाँ पे पहले आप फ्लोटिंग विंडो एक एप्लीकेशन यूज कर पाते थे, बट अब यहाँ पे आप दो एप्लीकेशन यूज कर पाओगे, जो कि ये इंप्रूव हुआ है। लेकिन यहाँ पे जो आपका वेट कर रहे थे कि miui dialer की जगह गूगल का डायलर आएगा, बट ऐसा कुछ भी नहीं है, आपको miui का डायलर नहीं मिलेगा, ये सिर्फ नए फ़ोन में ऐड किया जा रहा है। तो अभी जो गूगल का डायलर है वही आपका डायलर है जो रहने वाला है। तो फ्लोटिंग विंडो किस तरीके से काम करता है, चलिए मैं आपको यहाँ पे लाइव करके दिखा देता हूँ, क्योंकि वो सारे तो स्क्रीनशॉट है। तो जैसे कि यहाँ पे एक टैब ओपन हो गया, अब दूसरा टैब मैं यहाँ पे ओपन करूँगा तो ये भी ओपन हो जाएगा। और जैसे मैं यहाँ पे होम पे स्वाइप करूँगा, ये फ्लोटिंग विंडो के रूप में साइड में है जो एडजस्ट हो जाएगा पॉपअप के रूप में, जैसे कि फेसबुक मैसेंजर आपने यूज किया होगा सेम उसी तरीके से। तो ये पहले हमें सिर्फ एक देखने को मिलता था, बट miui 14 के अपडेट के बाद अब ये दो काम करते हैं, जिससे आपका मल्टीटास्किंग थोड़ा सा और बेटर और इम्प्रूव होगा। तो यही सारे टोटल चेंज आपको देखने को मिलते हैं आपके miui 14 के अपडेट के बाद, जो कि Xiaomi 12 Pro के अंदर देखने को मिलेगा, इंडियन अपडेट जो मिलना शुरू हुआ है उसके अंदर। और एक और चीज़ यहाँ पे सबसे बड़ा चेंज किया गया है, जो कि मैं आपको दिखाऊंगा स्टोरेज से रिलेटेड, कि miui 14 में स्टोरेज साइज को काफ़ी हद तक है जो रिड्यूस किया गया है, जिससे आपका फ़ोन काफ़ी ज़्यादा लाइटर हो जाएगा और स्मूथ तरीके से काम करेगा। जैसे कि इस फ़ोन में अभी मेरा miui 13 रन कर रहा है और इसके स्टोरेज साइज पे मैं जाऊंगा तो आप देखोगे यहाँ पे 18.83 GB देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। वहीं पे miui 14 के अंदर इसे काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस किया गया है। जैसे कि मैंने इसमें miui 14 अपडेट कर रखा है ना, और अगर इसमें इस स्टोरेज पे जाता हूँ तो यहाँ पे ओनली ऑन 11 GB देखने को मिलता है। तो ये भी यहाँ पे रिड्यूस किया गया है, जिससे आपका जो फाइल साइज है वो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्रेस होगा और आपका जो स्मूथनेस है काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। और रियली में यहाँ पे android 13 की वजह से आपका miui काफ़ी ज़्यादा स्मूथ फील करवाने वाला है, जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। और I hope कि आपको ये अपडेट मिलेगा तो आप काफ़ी ज़्यादा इंजॉय करने वाले हो, क्योंकि ज़्यादा फीचर्स तो ऐड नहीं किया गया है, थोड़े बहुत ही है, लेकिन हाँ यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस के अंदर, स्मूथनेस के अंदर काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट नजर आने वाला है। और I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर देना। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, tata bye bye.